1, 2, 3, come on!
Mathematical functions in MySQL. First, mod function. ये एक ऐसा फंक्शन है जिसके ज़रिए हम किसी भी नंबर को किसी और एक नंबर से डिवाइड करेंगे और उसका जो रिमाइंडर आएगा उसको हम आउटपुट या फिर रिज़ल्ट कहेंगे, या फिर वो होगा रिज़ल्ट। इसका सिंटैक्स होगा यहाँ पे मोड वैल्यू डिवाइजर, ठीक है। और एग्जाम्पल हम देखेंगे यहाँ पे, यदि MySQL में हम लिखना चाहें या फिर टाइप करना चाहें या फिर करना चाहें तो क्या होगा, सिलेक्ट मोड 5, 2 और इसका आउटपुट आएगा 1, ठीक है। देखते हैं कैसे आएगा। जैसे हमारे पास है 5, हम इसको क्या करेंगे, 2 से डिवाइड करेंगे, 2 2 ज़ा 4 और रिमाइंडर आया 1, तो ये होगा आंसर, ठीक है। जैसे फर्स्ट एग्जाम्पल में हम देख रहे हैं सिलेक्ट मोड 5, 2 और आउटपुट है 1, ये तो वैसे ही ये आउटपुट दिखाएगा। तो जब भी कभी एग्ज़ाम में आएंगे mod function के बारे में तो आपको क्या करना पड़ेगा, ये डेफिनेशन लिखना पड़ेगा, सिंटैक्स लिखना पड़ेगा और इस टाइप के एग्जाम्पल्स लिखना पड़ेंगे। उसी प्रकार हम यदि सेकंड एग्जाम्पल को देखें, सेम टू सेम उसी प्रकार होगा, जिसमें हम लिखे हैं सिलेक्ट मोड 10, 2 और उसका आउटपुट 0 आएगा। देख लेते हैं कैसे 0 आएगा। 10 को हम डिवाइड करेंगे किससे, 2 से, तो 2 5 जा 10, रिमाइंडर 0, तो ये होगा आंसर जो कि हमारे पास ये आया है, ठीक है। इसी तरह हम ये mod function को परफॉर्म करेंगे, ठीक है। अब हम नेक्स्ट फंक्शन को देखते हैं जो कि हमारे पास है Power function. ये फंक्शन क्या करेगा, किसी भी नंबर का टू the power निकालेगा। जैसे मान लो कोई एक नंबर है, उसका हम पावर 6 निकालना चाहते हैं, 3 निकालना चाहते हैं या फिर 2 निकालना चाहते हैं, वो सारे चीज़ हम इस फंक्शन के ज़रिए कर पाएंगे, ठीक है। तो इसका सिंटैक्स यहाँ पे हमारे पास है पावर वैल्यू एक्सपोनेंट। एक्सपोनेंट यहाँ क्या होगा, जैसे 2 टू the power 3, तो ये 3 हो जाएगा एक्सपोनेंट और ये 2 हो जाएगा वैल्यू।
जैसे हम देखेंगे हमारे इस सिंटैक्स में है। ठीक है, तो उसी प्रकार यदि हम एग्जाम्पल लेंगे यहाँ पे, जैसे हमारे पास एग्जाम्पल है सिलेक्ट पावर 4, 2, इसका मतलब क्या हो जाएगा 4 टू the power 2, तो आंसर हो जाएगा 16। ठीक है, वैसे ही अब दूसरा एग्जाम्पल हम देखना चाहें जो कि यहाँ पे हमारे पास है सिलेक्ट पावर 10, 3, उसका मतलब 10 टू the power 3, उसका मतलब 10 इंटू 10 इंटू 10, उसका मतलब हो जाएगा 1 0 0 0। ये आंसर होगा जो कि हमारे पास यहाँ है। ठीक है, ये हो गया हमारा Power function. दूसरी एग्जाम्पल भी हम ले सकते हैं, जैसे हम ये कर सकते हैं 12 टू the power 2, तो हो जाएगा ये हमारे पास 12 इंटू 12 जो कि 144। ठीक है, तो ये Power function आपका MySQL पे इस प्रकार काम करेगा। जैसे हमने दिया है यहाँ पे पावर जो है, जो कि एक्सपोनेंट वैल्यू 1 हो सकता है, 2 हो सकता है, 3 हो सकता है, 4 भी हो सकता है, और कोई भी नंबर यहाँ पे हो सकता है। ठीक है, तो ये रहा आपका Power function. ठीक है, truncate function, ये भी एक मैथमेटिकल फंक्शन है हमारे SQL में। ठीक है, इसको हम समझने की कोशिश करेंगे इसके सिंटैक्स से। जैसे यहाँ पे हमारे पास है ट्रंकेट वैल्यू प्रिसिशन। ये प्रिसिशन जो है किसको डिनोट करता है? नंबर ऑफ डेसिमल पॉइंट के बाद डिजिट्स कितने होंगे उसको रिप्रेजेंट करेगा। ठीक है, इसको बहुत अच्छी तरह से हम समझेंगे एग्जाम्पल में। जैसे पहला एग्जाम्पल, सिलेक्ट ट्रंकेट 1.232, 2, तो कॉमा के बाद जो है 2, ये वाला ये है प्रिसिशन। ठीक है, और उससे पहले जो है वो है वैल्यू। ठीक है, तो ये कॉमा के बाद जो 2 है वो क्या करेगा, जो वैल्यू है उसमें डेसिमल पॉइंट के बाद उतने ही नंबर वो रखेगा आउटपुट में। जैसे हमारे पास ये नंबर है 1.232 और कोमा देके हमारे पास 2 है। ये 2 का मतलब है कि डेसिमल पॉइंट जो ये है इसके बाद सिर्फ दो ही डिजिट रहेंगे, जैसे कि 2 और 3। तो आंसर देखो क्या आएगा हमारे पास 1.23, जो कि है हमारे पास आंसर 3, 1.23। ठीक है, वैसे ही अब सेकंड एग्जाम्पल को हम समझने का कोशिश करेंगे। वो क्या बोलता है यहाँ पे, सिलेक्ट ट्रंकेट 1.232, 0, जो प्रिसिशन है यहाँ पे 0 है, इसका मतलब डेसिमल पॉइंट के बाद कोई भी नंबर नहीं होगा। जैसे हमारे पास एग्जाम्पल है 1.232, 0, ये इंडिकेट करता है कि डेसिमल पॉइंट के बाद कितना डिजिट्स होंगे। तो 0 उसका मतलब डेसिमल पॉइंट के बाद कुछ भी डिजिट नहीं होंगे, तो उसका मतलब ये टोटल हट जाएगा और हमारे पास आंसर आएगा 1, जो कि यहाँ पे है हमारा 1। ठीक है, इसी तरह थर्ड हम यदि एग्जाम्पल पे फोकस करते हैं क्या होगा देखते हैं। ये बोल रहा है सिलेक्ट ट्रंकेट 144, 2, 144, 2। ये क्या बोल रहा, सॉरी -2। ये क्या बोल रहा है, यदि प्रिसिशन माइनस में होता है, नेगेटिव में होता है, तो डेसिमल पॉइंट के लेफ्ट में जो नंबर है वो 0 हो जाएंगे। कितना नंबर 0 होंगे? दो ठो नंबर 0 होंगे, जो प्रिसिशन में लिखा हुआ नंबर, जो कि हमारे पास है यहाँ पे 2। तो डेसिमल पॉइंट तो हमारे पास है नहीं, तो सपोज कर लेते हैं डेसिमल पॉइंट है यहाँ पे और यहाँ 0 है, तो that is equal to 144, right. तो डेसिमल पॉइंट के लेफ्ट में जो दो डिजिट हैं, जो कि 4 and 4, that will be 0 here. ठीक है, ये 0 हो जाएंगे, तो आंसर क्या होगा 1 0 0, जो कि यहाँ पे है हमारे पास। ठीक है, तो ये हो गया truncate function. तो ओवरऑल हम समझने की कोशिश करेंगे कि truncate function क्या है। truncate function वो है जो कि कोई भी नंबर रहेगा डेसिमल वाला नंबर, उसे क्या करेगा, कट करेगा। कहाँ तक कट करेगा, कैसे कट करेगा, ये तीन उसके स्ट्रैटेजी है या फिर फॉर्मूले हैं या फिर उनके रूल हैं। According to this rule the given number will be truncated. If the precision is positive then उस पॉजिटिव नंबर तक ट्रंकेट होगा। If the precision is 0 then there will be no decimal point in the number. If the precision is negative then the left of the decimal point will be truncated to 0। ठीक है, तो ओवरऑल ये है हमारा truncate function, round function है। ये भी एक मैथमेटिकल फंक्शन है हमारे MySQL में। ये क्या करेगा, कोई भी डेसिमल नंबर होगा उसे ट्रंकेट करेगा और राउंड करने के बाद। ठीक है, इसको भी हम अच्छी तरह से समझेंगे उसके एग्जाम्पल के मदद से। तो पहले हम देखेंगे यहाँ पे कि राउंड फंक्शन का सिंटैक्स क्या है। ये है syntax, round number comma decimals. ठीक है, इसको हम देखेंगे एक एग्जाम्पल के मदद से, जो हम लिखेंगे MySQL में सिलेक्ट राउंड 625.156, 0। ठीक है, तो ये आउटपुट क्या देगा हमारे को, 625 देगा। कैसे देता है उसे हम देख लेंगे। हमारे पास एग्जाम्पल है 625.156, 0। कॉमा 0 का मतलब डेसिमल पॉइंट के बाद कुछ भी नहीं रहेगा। तो ये है डेसिमल पॉइंट, उसके बाद 156 है, तो ये 156 को टोटली रिमूव करना है क्योंकि वो डेसिमल पॉइंट के बाद कुछ भी नहीं होगा, जो कि इससे पता चलता है। ठीक है, तो आंसर हमारे पास होगा ओनली 625, जो कि यहाँ पे 625 है। ठीक है, नेक्स्ट एग्जाम्पल हम देखेंगे। उसी प्रकार हमारे पास नेक्स्ट एग्जाम्पल है सिलेक्ट राउंड 345.156, 2। ठीक है, उसका आउटपुट है 345.16। देखेंगे कैसे होगा। हमारे पास एग्जाम्पल है 345.156, 2।
जैसे कि हमने truncate function में देखा था, इस 2 का मतलब डेसिमल पॉइंट के बाद ओनली 2 नंबर होंगे, जो कि ए और ए, 2 नंबर होना चाहिए। मगर ये truncate function है नहीं, ये round function है। तो क्या करेगा, अकॉर्डिंग टू truncate function हमारा आंसर डेसिमल पॉइंट के बाद सिर्फ 2 ही डिजिट होंगे, 1 5 होंगे। बट यहाँ क्या करेंगे, राउंड भी हमें करना है, तो ये डिजिट में चेंजेस आएंगे। कैसे? कोई भी नंबर यदि 5 से ज़्यादा है या फिर 5 है, थर्ड नंबर यहाँ पे फोकस करेंगे, तो उसका जस्ट पहले वाला नंबर, या फिर हम बोल सकते हैं जो सेकंड नंबर तक ट्रंकेट होगा वो नंबर चेंज हो जाएगा। यदि 5 है या फिर 5 से ज़्यादा है थर्ड नंबर, जो कि हमारे पास 6 है, 5 से ज़्यादा है, तो उसका पहला नंबर में 1 ऐड हो जाएगा। तो आंसर क्या हो जाएगा, 345.16, क्योंकि 5 के जस्ट राइट साइड वाला नंबर 5 या फिर 5 से ज़्यादा है, तो उसके लेफ़्ट साइड वाला नंबर पे 1 ऐड हो जाता है। तो हमारे पास लेफ़्ट साइड में क्या है, 6 के लेफ़्ट में 5 है, तो 5 में 1 ऐड हो जाएगा जो कि 6 हो जाएगा। तो आउटपुट होगा हमारे पास 345.16। यस, करेक्ट है, ठीक है। तो इसी प्रकार ये round function काम करेगा। राउंड अब देखेंगे SQRT function, जिसको कि हम बोलते हैं स्क्वायर रूट फंक्शन, जो कि स्क्वायर रूट निकालेगा। कोई भी नंबर का स्क्वायर रूट निकाल के उसको आंसर बताएगा। तो हम देखेंगे उसका सिंटैक्स यहाँ पे क्या है। पहला सिंटैक्स है SQRT और नंबर, जिस नंबर का स्क्वायर रूट निकालना है वो नंबर को लिखना है। तो हम इसे MySQL में हम कैसे परफॉर्म करेंगे उसे हम समझेंगे एग्जाम्पल के मदद से। तो पहला एग्जाम्पल हमारे पास है सिलेक्ट SQRT 4, तो उसका आंसर होगा 2। कैसे होगा, जैसे हम लोग जानते हैं square root of 4 is equal to 2। Same way ये फंक्शन काम करेगा यहाँ पे, ठीक है।
उसी प्रकार हम सेकंड एग्जाम्पल को देखेंगे जो कि हमारे पास है यहाँ पे सिलेक्ट स्क्वायर रूट ऑफ 16, जो कि हम जानते हैं उसका आंसर 4 होगा। तो ये कैसे होता होगा, square root 16 is equal to 4। ठीक है, बड़ा सिंपल सा फंक्शन है हमारे MySQL में, इसे हम सीख लेंगे। ठीक है, तो इसी प्रकार ऑलमोस्ट सभी फंक्शन हमने कवर कर लिए हैं MySQL में। ठीक है, और नेक्स्ट जो भी फंक्शंस हैं नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। और कोई भी डाउट होंगे, कोई भी परेशानी होंगे तो ज़रूर आप हमें कमेंट्स कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए ये वीडियो को। ठीक है, thank you.